ये है दिल्ली दर्पन दिल्ली की जो अर्विन केजरिवाल जी की सरकार है वो शायर देश की पहली ऐसी सरकार है जिसमें अंतिन व्यक्ति के बारे में सबसे पहले सुचा सबसे पहले तो मैं आप सबका यहां बहुत स्वागत करता हूं और यहां आने के लिए आपका धन्यवाद भी करता हूं अभी तीन दिन पहले ही विश्व मजदूर दिवस मना आ गया आज आप यहां पढ़ा रहे हैं तो सबसब पर मैं आप सबको मजदूर दिवस की भी बहुत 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 शुब कामने देना चाहता हूँ हमारे माने मुख्यमंतरी अर्विन केजिवाल जी हमेशा एक शब्द यूज़ करते हैं कि यह मजदूर नहीं निर्माता है इस देश का भागय विधाता है उनके मरदशन में बाबा सहब अंबेटकर जी द्वारा देखा गया सपना जिसके लिए उनने सम्विधान बनाया जिनको कुद्रत ने कम दिया हो उनको सरकार जादे दे ऐसा काईदा चलाना ऐसी यूज़ने चलाना इस तरह की ववस्था चलाना कि जिनको किसी भी कारण से कुद्रत ने कम दिया उनको सरकार चार कदम आगे बढ़के जादे करे उनको सरकार जादे दे बाबा साहब के नक्षे कदम पे चलते हुए उनके बनाई सब्यदहन को आगे बढ़ाते हुए और साथ साथ शहीद आजम भगस सिंग जी को जिस सपने को देखके भगस सिंग जी जैसे लोगोंने 22-23 साल के ररके फांसी पे जूल गए थे उन्होंने कुर्बानी दी थी उस आगे बढ़ाते हुए राज अर्विंग के जिवाल जी की सरकार काम कर रही है और आज उसी दिशा में एक बहुत महत्मीन फैस्टा ये लिया है कि दिल्ली में निर्मान स्थलों पर काम करने वाले मजदूरों को आने जाने के लिए पैसा ना खर्च करना पड़े इसके लि पैसान और मजदूरों को समझते हैं फच्चा डाल दिया जाता है कोई ठीक से ना करेगा तो पहले यह सोचा कि भई मजदूर हैं फरी में बस पास दिया जा रहा है तो उसमें एसा करते हैं सीदेशने साने के लिए ताकि कोई धर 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 ना करे 100 रुपे मजदूर से ले ल रुपे रोजाना खर्च होते हैं किसी ने बोला कि जी 800 रुपे का पास बना रख़ा है मैंने अभी ब्रीफली रोगों से पूछा तो कम से कम अगर पास भी बना रख़ा है तो 800-900 रुपे तो खर्च होते ही हैं तो आज इस पास की वज़े से वो तो निश्चतूप से रहे हैं तो 100 रुपे का पास मजदूर से भी डलवा लो 100 रुपे फिर मैंने कहा क्यों डलवा दो यार इस 100 रुपे के डलवाने के चक्कर में एक तो खर्ट मिठाना बढ़ेगा हर जगे और वो अगर उसका अच्छा आदमी हुआ तो मजदूरों की सेवा करेगा और अच् सिस्टम ही क्यों बनाया जाए अब 100 रुपे देने के चक्कर में मजदूर अगर 8 रुपे तेरे तो 8 रुपे बच रहे हैं लार 500 रुपे 30 रुपे तो भी फाइदा है और मजदूर जाके लाइन में लगेगा कहेगा एक दिन की मजदूरी छोड़ने पढ़ेगी मैंने काई 100 रुपे दी सवर्कार को नुक्सान होने तो क्या फरक कुछ तूर रहा है और आज सब मजदूरों के लिए ये सुविधा दी जा रही है जिस दिस मजदूर साथी को वैसे मैं देखा था आम पार पर जब मजदूरों के हम तारिक्रम करते हैं राजेश जी तो सबसे ज़रे महला मजदूर होते हैं लेकिन आज ज़रूत नहीं है अज़की क्योंकि आपके मुख्यमंतरी जी ने योज़ने ऐसी बना रखी है कि महला हैं तो चाहे वो कलेक्टर हो या मजदूर हो सबके लिए बस फ्री है दिल्ली में आप चाहे निर्मान इस्थल पे कलेक्टर हो निर्मान इस्थल पे काम करने वाली मजदूर हो या उस निर्मान इस्थल की मालकिन हो मजदूर और मालकिन दोना बस में जाएंगे तो किभरिवाल जी की सरकाट दोना को फ्री पास देट लिए महलाओं के लिए तो बहां उसकी जरूत नहीं है पुर्शों को जरुत है बहुत सारे लोग मेहनत करते है आपको याद होगा जब जो लोग पुराने समय से दिल्ली में रहे हैं पुराने मतलब 10-15 साल से कम से कम रहे हैं कि दिल्ली में पहले जो मजदूरी थी सरकारी कामों में भी 8-9,000 रुपे की होती थी केज़िवाल जी की सरकार ने आकर उसको 15,000 रुपे कराया कि मिनिमम 15-16,000 रुपे काफी लगाई लड़ी उसके लिए भी बड़े बड़े लोग कोट चले गए ये बीजेपी वारे भी कोट चले गए बोड़ी जाके कोट में खड़े होगी नहीं नहीं इतनी मजदूरी ने देनी चीए अब वैसे तो कहते थे मजदूरी होने ने वैसे जाके मजदूरों के खिलाफ से लेको कोट में जाके खड़े होगे तो उनके खिलाफ भी लड़े जाके और उसका फाइदा ही हो रहा है कि अच्छे प्राइवेक सेक्टर के लोग है वह भी पूरी बजदोरी देते हैं जो थोड़े से कम है, वह कम करते हैं, फिर उनक에 ओपर पूष मारते हैं, अभ ज целiti, पिर उन्ड़े बिन्ड़ चलाते हैं, फिर मजदोरी मिले लगते हैं, पर अधिकार को है, और उस अधिकार पर आप लड़तो सकते हो लड़ते हो तो फिर हरम और सरकार आप मिलके सम्मिल के दिलातो देते हैं तो यह भी दिल्ली नहीं हो रहा है कहीं और नहीं हो रहा है निर्मान, मजदूर, समिक के लिए पैसा खुब आता है मैं है नोट्र सब्सक्राइए याद उड़न्चाश दिन की सरकार में जब मैंने देख बजेट तू पता चला ऊस वक्षोले क्रोर रुपए होता था कि निर्मान मज़णों का सोले सो क्रोर रुपए इकठा हो गया अब तो दिन की सरकार बनी थी मेरे थाइल आई बोले जी मजदूर के लिए पैसा है, क्या कर रहे इसमें? कोई योजना वोजना थीं काख़़ज फे लिखने के लिए भना रखी थी भुस सारी मैं कितने मजदूरों को फायदा मिला जी 100 को इस युजना का मिला 50 को इसका फायदा मिला 200 को इसका मिला मैंने कि ये क्या हुआ बोले जी 10 लाग इसमें गए 2 लाग इसमें गए 3 लाग इसमें गए मैं 600 करोड रोगे तो बहुत बड़ा होता है compute मिल रहा है बोले जिए मजदूर apply नहीं करते फिर मैंने पुछा कितने रिजिस्ट्रेड है तो उस वक्ट 50,000 मजदूर रिजिस्ट्र थे रहे दो जागत ते रहे मैं और मैंने का थी पछले 4-5 साल में कहा कहा खर्च हुआ आगे क्या क्या योजना है तो खर्च होने में जो योजना आी थी, वो यही थी, जी एक बड़ा गेस्ट हाउस बनाएंगे मजदूरों की ट्रेंइन्क का 50 करोर रुपे क्रश करके छूफ करोर पिया थाउस बनाएंगे, उसके कोई मजदूर के रुप या नि जाके कुछ मजदूरों के लिए ही करो फिर दोबारा आप लोगों ने चंदिया सरकार बना दी 49 डेस के बाद वाली फुल फ्लेजिट उसके बाद तो फिर आप देखो आज तक आप कितने दस लाफ हो गए पूरी दिल्ली में दस लाफ मजदूर रजिस्टर हो गए और देश के इतिहास में सबसे ज़ादा पैसा मजदूरों में बाद गया है दिल्ली बोर्ड दोरा अरुन जी पिछले एक साल में कितना पैसा बादा है लग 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 अपने 600 करोर रुपए मजदूरों में एक साल में बाद दिया गया देश में कहीं किसी सब्कार में बाद गया दस लाफ लोगों को कोविड के कारें जो नुकसान हुआ उसमें पांच-पांच सेजार रुपए दे दिये गए फिर अभी जिनका जिक्र राजेश जी ने किया में पहुँचा था एक दिन सुबह सुबह है उस दिन से बदलना शुरू आए है ना उस दिन से पहले तो मजदूर अगर इरिश्टेशन करना जाता था तो चार बजे लाइन लगा के खड़ा होता था और उसके बाद विचारा दस बजे ग्यारे बजे कोई अफसर आया तो आया नहीं आया तो नहीं आया फिर हार के बाहर एक दलाल आके चुपके से कहता था बाहर आजा मैं करवा दूँगा और कितने पैसे लेता था हो पंसो चार्सो हजार रुपे तक लेता था और वो करवा देता, दो-दो हजार रुपए तक लेके वो करवाता था लेकिन उस दिन जब मैं जा के सच में दिल दुखा मेरा कि यह सारे चार बाजे किसी मज़दूर को बला लो और दिन भरस का काम ना हो और फिर दोजार रुपे में रिश्वत दे के हो काम कराए रेजिस्टेशन के लिए और बाकी तो पूछो इमत क्या होता है तो उस दिन के बाद से फिर चीजे सुधारी हमारी टीम बहुत शांदार बन गए यह बोर्ड में मैं बोर्ड के एक एक अधिकारी को आज अगर रिश्टेशन इतनी दसलाख हुए तो यह मनी सिसा देने नहीं किये उसके लिए हमारे बोर्ड के अधिकारी और हमारे स्रमिक मित्र इन्होंने खुम भेने चीए आज दिल्ली में एक भी ऐसा लेबर चौक नहीं होगा जहां हमारे अधिकारियों और हमारे स्रमिक मित्रों ने जाके धंडे पकड़का करके बैनर लगा लगा के रिजिस्टेशन ना करवाए हो सारी जगे जा जाके रिजिस्टेशन कराए है तो ऐसे होता है काम करने के लिए पहले नीतियां बदलने पड़ती है आज नीती बदल गई तो दस लाख लोगों को फायदा हो रहा है नीती बदल गई तो आज छैसो करोड रुपए किसी के बच्चे का किसी का गर्पा का बतलब आपको पता नहीं पूरी जानकारियां तो होंगी सिर्मिक मित्रों को तो है ही सारी लेकि मज़़ूरों को मतलब सरकार ने इतनी बढ़ी है बढ़ी है योजनाय बना रखी है लेकिन पता हो तो आज सरकार तयार है पहले ये था पता हो तो सरकार नी दलाल तयार होता था अगर सरकार तयार है आपको उसका सुझदा देने के लिए बच्चे के जिनन पर लाब मिलता है तीस हजार रुपे का पहले दो बच्चों पे गरपात अगर गलती से किसी कुछ हो जाए मिसहतनिंग हो जाए किसी के परिवार में महिला को तो उसमें 3,000 रुपे की तुरंक सहथा मिलती है रदवस्ता पैंशन मिलती है शिक्षा सहथा बच्चे की 500 रुपे से लेके 5,000 रुपे के लग़़ा के टेग्री में मिलती है शादी के लिए लाब मिलता है मकान अगर खरीद रहो निर्मान कर रहो तो उसके लिए मिलता है अगर गल्पी से विकलांक हो गए किसी करनवस, उसमें साहिता मिलती है, अगर स्थाई विकलांक था अगई तो मिलती है, काम से जोड़े होगे अजार खरीदना चाहते हो, उसके लिए भी 20,000 रुपे तक की साहिता मिलती है, अंत्रिम संसकार अगर कि पेंशन मिलती है तो यह सब में आज 10 लाख मजदूरों के बीच में 600 करोड रुपए अगर एक साल में दिये गए हैं तो आप मानोगे कि कहां कुल मिलाके 10-15 लाख रुपए एक साल में दिये जाते थे और आज 600 करोड मिल रहे हैं तो लोगों तक ही तो पहुंचें और आज एक नई योजना शुरू करती इसमें कि सब को फ्री बस पास अब आप अराम से कहीं भी जाओ कहीं भी काम करो यह नहीं सोचना पड़ेगा यार 1000 रुपए की 500 रुपए की 800 रुपए की या जो भी मजदूरी मिलती है इतनी तो मजदूरी मिलेगी अब उसमें से मानलो 100 रुपए बस में लग गए तो कैसे काम होगा तो आपको यह नहीं सोचना पड़ेगा आप आराम से महनत करें अपना परिवार चलाएं और इस से जो पैसा बचेगा अपने परिवार के लिए खर्च करो और कुछ नहीं तो घुमाओ फिर आओ उनको चुड़ेया खर दिखाओ उनको उनको कहीं खाना खिना में ले जाओ कुछ भी करो लेकिन किसी आलतुफालतु चीज पर वैसे मत खर्च करना बच्चों को घुमाने ले जा कि यहां बहुत मज़़ूर बैखे हैं आप मुझे जो मज़़ूरी का काम करते हैं मज़़ूरी मैं कई तरह के लोग हैं मैं क्योंकि मज़़ूर जब सब कहते हैं तो फिर्मा वाला मज़़ूर एक तरह का होता है पर सरकार के कानून के हिसाब से निर्मान स्थर पर काम करन आनके चैशने में। लोग बैठें कहां से कहां जाते हैं कोई अपना बता दे कहां से कहां जाते हैं रोज या महीने में कितना पैसा खर्च करते थे और वो कैसे बचे गाब कोई बताएंगे हाँ बताएं अच्छा मैक लेलो मैक लेलो क्या आकरें मैने रेला से सर्फ गुड़ाओं पर जाना परता है कभी मत अभर दाब जाना परता है तो वहां से जो गारिप पिरते हो संय एक जाओ है जागी पूरी ञाँ मैटर पिए सीपर गारं देरा निके पार गारे मेरा जाँ जाँ सद्वार मेरी माहदन मेरा नाम राजकुमार है मैं पैंटर हूँ अच्छा सर मैं सुन्तान तुरी से सेक्टर दौरगा इत्कीस में जाता हूं मुझे तीन थीन बस पगणनी पड़ती थी कोई समय ऐसा होता था कि पैसे नहीं होते थे उसके काहन तीन सो साड़े तीन सो की ड्यारी तूर जाती थी अब ऐसा नहीं होगा क्यूंकि आपने इतनी दिली सखाने मदब कर दिया हम गरी मजदूरों की इससे हमारे घगा चुला रोग ज़ए